नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़ादा इंपोर्टेंट है अगर आप एक सीनियर सिटिजन है, बैंक के अंदर फिक्स डिपोजिट है तो उस केस में आपको फॉर्म 15H बनना बहुत ज़रूरी हो जाता है अगर आपको अपना TDS डिड़क नहीं करवाना बैंक हर क्वार्टर आपका TDS डिड़क करके सरकार को जमा करती है जिसके लिए लिमिट 50,000 रखी गई है यानि अगर आपको ब्याइट 50,000 से ज़ादा मिल रहा है तो आपका TDS डिड़क हो जाएगा लेकिन आप Form 15H जमा करके ये TDS डिड़क करने से बस सकते हैं जिससे आपका TDS जो है वो बैंक नहीं डिड़क करेगी लेकिन ध्यान रखेगा आपकी Basic Exemption Limiter तीन लाग रुपे से ज़ादा नहीं होनी चीए अगर तीन लाग से क्रॉस कर गई है अगर आप Tax Liability में आ गए है तो उसके इसमें आपके लिए Form 15H जमा आप नहीं कर सकते Form 15H जादा तर अप्रेल के स्टार्टिंग महिने में ही कर देना चीए ताकि पुरे Financial Year में आपका TDS डिड़क ना हो अगर अभी तक आपने अपना Form 15H जमा नहीं किया है तो जल्द से जल्द अपना Form 15H बैंक के अंदर या Post Office के अंदर अगर आप Fixed Deposit करवाते हैं तो Form 15H जमा करना आपके लिए बहुत ज़ादा ज़रूरी है इसी के लिए हम आज के ये वीडियो लेकर हैं जिसके अंदर हम आपको पूरी डीटेल बताएंगे कि कैसे आपको Form 15H जो है को fill up करना है एक एक डीटेल आपको डीटेल में समझाएंगे ताकि आपको इसे कोई भी गलती ना हो तो दोस्तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़ादा इंपॉर्टेंट है चैनल पे नहीं तो सब्स्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोडिविकेशन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोडिविकेशन रिगारी हमार वीडियो से रेगुलर करना है अगर आप किसी बैंक के अंदर फॉर्म 50 ने जमा करने जा रहे हैं आपकी फिक्स डिपोजिट है टीडियोस अगर आपको नहीं डिड़क करवाना उसके लिए आपको फॉर्म 15 ने जमा करना पड़ेगा एक बार अगर आपका टीडियोस डिड़क हो गया सरकार को ज जमा कर दे, अभी भी देरी नहीं हुए, अभी भी आप अपना form 15H जमा कर सकते हैं, अगर अपनेल का महिना जा चुका है, तो उसके इसमें आप मही महिने में भी अपना form 15H जो है वो जमा सरकार को कर सकते हैं, आएए बात करते हैं, form के बारे में क्या-क्या इसके अंदर detail जाएगी जो आपकी personal detail होगी आईए देखते क्या-क्या personal detail आपसे मांगी गई है सबसे पहले आप देख रहे हैं कि आपका नाम आपसे पूछा जाएगा तो दोस्तों name of sse एक भी यानि जो declarant है जो declare कर रहा है इस form को form 15H को ध्यान रखेगा आपको अपने pen card के अंदर जो नाम है वही नाम आपको यहां पर लिखना है उसके अलावा कोई और कोई और spelling यहां पर आपको नहीं लिखिई है तो यह भूउत ध्यान रखेगा के pen card के अंदर जो आपका नाम दिया है, वही नाम आप यहाँ पर लिख दे, इसके बाद आपको pen number अपना दिया जाएगा, जो आपके पास pen card होगा, उसके अंदर pen number होगा, तो वो pen number यहाँ पर लिख सकते हैं, अब आपको जो date of birth यहाँ पर लिखनी होगी, वो DD-MM-YY के format में लिखनी होगी, अब बात करते हैं, इसके previous year के बारे में, तो ध्यान रखेगा, इसका जो previous year है, यह मान के चलेंगे, कि यह एक present financial year है, जो previous year इसका है, वो एक present financial year है, यानि हम इस साल के लिए अपना form 15th जमा कर रहे हैं, पिछले साल के लिए नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर previous year जो है, वो current year आपको लिखना है, यानि current financial year लिखना है, यानि financial year 24-25 लिखना है, अब आजाते बात करते हैं, आपको अपना address यहाँ पर पता बताना होगा, तो क्या आपका flat, block number या door number है, वो आप लिख दीजिए, इसके बाद आपकी कौन सी premises है, वो भी आप लिख सकते है कौन सी building में आप रहते है, building का नाम है, तो वो लिख दीजिए, road, street, land में आप रहते हैं, तो वो आप लिख सकते हैं, इसके अलावा जो भी area है, locality है, वो आप लिख दीजिए, धियान रखेगा, आपके पास city का यहाँ पर option दियेगा है, city, district, town, जो है, वो आप लिख ना होगा, इसके बाद आप अपनी mail id और mobile number यहाँ पर दे सकते हैं, तो यह तो आपकी basic detail है, personal detail है, जो आपको यहाँ पर fill up करनी है, जो आप सभी को पता होती है, क्या assessment हुआ है, कभी tax अगर आपका assessment हुआ है, पिछले कोई assessment year में, यहाँ पर पिछले 6 सालों में, अगर कभ का assessment किया गया है, तो यहाँ पर जो latest है, यहाँ पिछले साल हुआ है, तो assessment year 23 चोईस आप लिख सकते हैं, ध्यान रखेगा, ज्यादा तर जो normal practice है, वो यहाँ पर tax assessment के लिए no का option select करने को कहा जाता है, ताकि आपको कभी भी कोई दिक्कत ना हो, यहाँ पर जो accept कर लिया जा form 15H जो वो declaration दे रहे हैं, तो यहाँ पर आपको estimated income लिखनी है, ध्यान रखेगा estimated income की detail आपको कहा से मिलेगी, जो detail आप 18 number point में submit करने वाले है, 18 number में आप यहाँ पर जो submit करेंगे, यानि जो भी account number है, आपका fix deposit की जो FD number है, वो आपको देना होगा 18 number के column में, इसके बाद nature क आपको मिल रहा है, कौनसे section में आपका TDA से deduct हो सकता है, यानि interest है, तो 194A income tax के हिसाफ से आपका TDA से deduct होगा, 10% की rate के हिसाफ से, अगर 50,000 से जादा exceed होता है, और कितना amount of interest आपका है, उस FD related, यानि अगर आपने 5 FD करिये, 3 FD करिये, 2 FD करिये, तो सभी FD का आपको estimated interest जो column है, यानि 15 number के table में आपको दे देनी है, इसके बाद बात करते है, 16 number की table जिसके अंदर आपको estimated total income देनी है, including income 15 के अंदर, जो 15 के अंदर आपने interest income दिखाई है, वो तो आपको देनी है, इसके अलावा अगर आपकी कोई other income है, जैसे salary income हो गई, या अगर आपका dividend आपको मि नहीं कर सकते, उसके इसमें आपका TDS deduct होगा, और आप income tax return फाइल करके ही, इसका benefit ले पाएंगे, दोस्तों, इन details के अलावा आपको ये भी detail देनी है, कि क्या आपने पहले कोई form 15H जमा किया है, तो 17 number के अंदर, कितने form 15H आपने जमा किया है, तो उसकी detail देनी है, और कितन total amount आपने दिया है 15H के अंदर, वो आपको दे देना है, 18 number के column में हमने आपको already बता दिया है, क्या-क्या detail आपको देनी है, जितनी भी आपकी fix deposit होगी, वो सभी fix deposit की detail आपको देनी है, कौनसी nature of income आपको वहाँ से मिल रही है, fix deposit से वो आपको बताना है, कौनसे section में TDS है, और कितने कितने amount का आपको interest मिल रहा है, यह सभी detail आपको दे देनी है, तो दिये दोस्तों यह पुरा का पुरा form जो है, यहाँ पर complete हो जाता है, 18 point यहाँ पर cover किये, इसके बाद आपको signature यहाँ पर कर देना और यह declaration दे देना है, यह जो भी detail आप दे रहे हैं, वो सही है, correct है, और कोई भी detail जो है, यहाँ पर गलत नहीं है, आपको यहाँ पर place, date और आपको signature अपना दे कर ध्यान दखेगा, कौन से period के लिए, ending of the period आपको select करना, 31 March 2025, क्योंकि पुरे साल के लिए आप कर रहे हैं, और assessment यह कौन सा होगा, यहाँ पर आपका choice 25, financial यह रहे हैं, तो assessment yearage 25, 26 होगा, तो यह देना ना बुले, और अपना नाम भी आप declaration में जरूर दे दे, तो दोस्तों यह पूरा form जो है, वो यहाँ पर हमने fill up कर दिया, अब यह form जो है, आप जमा कर सकते हैं, bank में जाकर, अगर आपकी bank जो है, online आपको यह form देती है, तो आप online भी form को submit कर सकत आपकर आप इसको जमा कर दे, ताकि bank जो है, इस form के बाद आपका TDS deduct ना कर पाए, हमने आपको detailed process सिखाए, कैसे आप form 15H fill up करके bank को जमा कर सकते हैं, और अपना TDS बचा सकते हैं, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल से जल कर लिजे, 156,000 सब्सक्राइबर हमारे हो चुके है, आप चाहें तो इसको और भी बढ़ा सकते हैं, जिसके लिए आपका subscribe बटन को click करना बहुत ही important है, हम ऐसी ही update आप सभी के लिए regular लाते रहते हैं, आप चाहते हैं कि और कोई नहीं update आपके लिए लेका हैं, और कोई form आ कर दो आपके लिए लेका हैं, आपके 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 हैं, आपके